नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं tech unboxing. And yes guys, Sony के अंडर 10,000 प्राइस ब्रैकेट TWS लॉन्च हो चुके हैं विद एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन, जिसका नाम है Sony WF-C700N। एंड वैसे गाइस इसकी एक्चुअल प्राइसिंग है मात्र नौ हज़ार रुपए एंड नौ हज़ार में आपको ANC भी देखने मिल रहा है, कुछ और भी फीचर्स है, बट एक ऐसा फीचर है जो पर्सनली मुझे ऐसा लगता है इन हेडफोन्स में होना चाहिए था, अनफॉर्चुनेटली नहीं है। क्या है जाने के लिए वीडियो को देखिए, चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो सब्सक्राइब भी कीजिए। सो गाइस सबसे पहले यहाँ पे हम देखेंगे इसकी क्विक अनबॉक्सिंग। सो गाइस कुछ इस तरीके का बॉक्स पैकेजिंग आपको देखने मिलता है एंड बॉक्स को ओपन करते हैं यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया पैकेजिंग में वो एक्चुअल TWS आपको देखने मिलते हैं। यहाँ पे हमारे पास लैवेंडर कलर में ये पर्टिकुलर TWS है, उसी के साथ यहाँ पे आपको कुछ डॉक्यूमेंटेशन एंड पेपर वर्क देखने मिलता है। फिर यहाँ पे उन्होंने type A to type C charging cable provide किए एंड फाइनली यहाँ पे आपको देखने मिलते हैं कुछ additional ear tips. So guys build quality की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे हमारे पास लैवेंडर कलर में ये पर्टिकुलर ईयरबड्स है एंड यहाँ पे जो बिल्ड है ना कंप्लीटली पॉलीकार्बोनेट के आपको देखने मिलते हैं। पीछे की तरफ यहाँ पे उन्होंने टाइप सी पोर्ट एंड एक रीसेट बटन प्रोवाइड किया है। एंड ये जो particular case and TWS है ना बहुत ही ज्यादा लाइट वेट यहाँ पे निकल के आते हैं एंड बहुत ही ज्यादा कॉम्पैक्ट फॉर्म फैक्टर में आपको देखने मिलता है। एंड यहाँ पे जो ईयरबड्स है ना वो आपको देखने मिलता है वैक्यूम टाइप, जहां पे उन्होंने फाइव एम एम के ड्राइवर्स प्रोवाइड किए एंड ये ईयरबड्स है बेस्ड ब्लूटूथ वर्जन 5.2 पे एंड यहाँ पे आपको S B C and double A C codec support भी देखने मिलता है। एंड यहाँ पे आपको I P X four water resistance का रेटिंग देखने मिलता है। गलती से अगर पानी इसके ऊपर स्प्लैश हो जाता है टेंशन मत लीजिए। सो डेफिनेटली गाइस सबसे पहले यहाँ पे हम फिटिंग की बात करते हैं तो आप देख सकते हो बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल इसका फिट यहाँ पे आपको देखने मिलता है एंड एज सच है ना इतने ज्यादा बल्कि भी यहाँ पे फील नहीं होते। फिटिंग अगर कंफर्टेबल नहीं है तो जो एडिशनल ईयर टिप्स उन्होंने प्रोवाइड किया ना उसकी हेल्प से फिटिंग आप कंफर्टेबल करा सकते हो आपके ईयर्स के साइज के हिसाब से।
अरे समझ गए भाई, समझ।
एंड फिर यहाँ पे हम क्विकली इसे पेयर करते हैं गाइस, केस को ओपन करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो स्मार्टफोन के ऊपर यहाँ पे गूगल फास्ट पेयर का पॉप आ चुका है। यहाँ पे हम कनेक्ट पे क्लिक करते हैं एंड यहाँ पे ये सक्सेसफुली कनेक्ट हो जाता है। फिर गाइस यहाँ पे जो sony headphones एप्लीकेशन है ना उसे हम डाउनलोड करते हैं एंड डाउनलोड करने के बाद इसे भी क्विकली यहाँ पे हम सेटअप करते हैं। सो डेफिनेटली गाइस सबसे पहले यहाँ पे हम बात करेंगे साउंड क्वालिटी को लेके। गाइस इंडोर्स में हमने सॉन्ग सुने, आउटडोर्स में भी सॉन्ग सुने, नो डाउट इसकी साउंड क्वालिटी सुपर्ब निकल के आते हैं। एंड गाइस इसका जो बेस वाला पार्ट है ना या फिर जो लोज है ना नो डाउट बहुत ही सुपर अमेजिंग आपको देखने मिलता है। मिड्स हो गए, ट्रेबल वाला पार्ट भी है वो भी काफी बढ़िया आपको देखने मिलता है। साउंड अगर आपको पसंद नहीं आता है टेंशन मत लीजिए गाइस, इसका एप्लीकेशन के अंदर जाके आप इक्वलाइज कर सकते हो साउंड को, आपके हिसाब से कस्टमाइज भी कर सकते हो। यार बहुत सारे लोग सोचेंगे फाइव एम एम का ड्राइवर्स है, साउंड आउटपुट वाला पार्ट इतना अच्छा नहीं रहेगा, बट डेफिनेटली इसका साउंड अच्छा आता है, जेन्युइनली अच्छा आता है।
ठीक है।
एंड यस गाइस, आउटडोर्स में जब भी हम सॉन्ग सुन रहे थे ना, थोड़ा बहुत you know background noise हमें सुनने मिल रहा था, तो तभी हमने वहाँ पे एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन को टर्न ऑन किया था। And active noise cancellation turn on करने के बाद है ना, कोई भी बैकग्राउंड साउंड हमें सुनने नहीं मिल रहा था। बहुत ही बढ़िया तरीके से मैं म्यूजिक को एंजॉय कर पा रहा था। इसका active noise cancellation no doubt बहुत ही अमेजिंगली वर्क करता है। एंड गाइस, कॉलिंग टेस्ट की अगर मैं बात करूँ तो इंडोर्स एंड आउटडोर्स दोनों भी सिनारियोज में यहाँ पे हमने कॉल टेस्ट इसके अंदर किया। एंड यस गाइस, कॉलिंग बहुत ही अमेजिंग आपको देखने मिलती है, बट फिर भी गाइस आउटडोर्स में हमने ऑडियो रिकॉर्ड किया है इन पर्टिकुलर TWS की हेल्प से। तो प्ले करता हूँ उस पर्टिकुलर सीक्वेंस को।
सो गाइस, ये जो पर्टिकुलर ऑडियो ना, ये पर्टिकुलर ईयरबड से मैं यहाँ पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ आउटडोर्स में। थोड़ी बहुत विंड भी यहाँ पे ब्लो हो रही है, शायद ट्रैफिक का भी साउंड आपको सुनने मिले, बट यस, इससे आपको पता चलेगा कि आउटडोर कॉलिंग यहाँ पे कैसे आपको देखने मिलती है।
सो गाइस, नो डाउट इसके जो माइक्स है ना बहुत ही बढ़िया तरीके से वर्क करते हैं एंड नॉइस कैंसिलेशन का फीचर भी आपको देखने मिलता है। मतलब बैकग्राउंड नॉइस जो है ना वो you know cut करके सामने वाले को आवाज़ ट्रांसमिट करता है। एंड यहाँ पे ईयरबड्स के साइड में ना आपको टच बटन्स देखने मिलते हैं जिनकी हेल्प से आप म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हो। सो यहाँ पे आप देख सकते हो डबल टैप करते ही यहाँ पे आप नेक्स्ट ट्रैक पे स्विच हो सकते हो, ट्रिपल टैप करते ही आप प्रीवियस ट्रैक पे यहाँ पे स्विच कर सकते हो। एंड यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करने पे जो गूगल असिस्टेंट वाला फीचर है ना उसे आप एक्टिवेट भी कर सकते हो। एंड जी हाँ गाइज, ये सारी चीज़ें आप एप्लीकेशन की हेल्प से कस्टमाइज कर सकते हो। सो गाइज इन शॉर्ट हम देखते हैं यहाँ पे एप्लीकेशन के यूआई को। सो गाइज ये है sony headphones एप्लीकेशन एंड यहाँ पे आप देख सकते हो C700N कनेक्टेड है। यहाँ पे बड्स की बैटरी लाइफ आपको देखने मिलती है एंड केस की भी बैटरी लाइफ आपको देखने मिलती है। एंड यस, यहाँ पे अडाप्टिव साउंड कंट्रोल है, आप म्यूजिक को यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। साउंड को गाइज यहाँ से आप कस्टमाइज कर सकते हो आपके हिसाब से। DSC को यहाँ पे हमने एनेबल किया है। एंड यस, यहाँ पे आप देख सकते हो एम्बिएंट साउंड को करंटली हमने यहाँ पे you know turn off करके नॉइस कैंसिलेशन को टर्न ऑन किया है। आपके प्रेफरेंस के हिसाब से आप यहाँ पे एम्बिएंट साउंड को भी एडजस्ट कर सकते हो। एंड यस, यहाँ पे आपको वॉइस पास थ्रू का भी ऑप्शन देखने मिलता है। इक्वलाइजेशन का ऑप्शन उन्होंने प्रोवाइड किया है, आपके हिसाब से आप इक्वलाइज कर सकते हो यहाँ पे साउंड को। अगर आपको चाहिए तो आप उसे कस्टमाइज भी कर सकते हो, जो बहुत ही बढ़िया बात है। एंड नीचे की तरफ यहाँ पे 360 रियलिटी ऑडियो सेटअप आपको देखने मिलता है। एंड यहाँ पे प्रायोरिटी, स्टेबलाइजेशन, कनेक्शंस वगैरह ढेर सारी चीज़ें। एंड सिस्टम्स में गाइज यहाँ पे जो टच कंट्रोल्स है ना उससे भी आप कस्टमाइज कर सकते हो। ऑटोमेटिक पावर ऑफ को भी आप चेंज कर सकते हो आपके हिसाब से। सो गाइज काफ़ी बढ़िया एप्लीकेशन यूआई यहाँ पे आपको देखने मिलता है। एंड गाइज ANC वाले हेडफोन्स में ना बैटरी लाइफ बहुत ही ज़्यादा मैटर करती है। सो गाइज यहाँ पे फुल चार्ज पे जो ईयरबड्स है ना उस पे आपको 5 आवर्स का कंटिन्यूस प्लेबैक टाइम देखने मिलेगा विद ANC and case के साथ total 20 hours of playback time. So no doubt guys battery life बहुत ही बढ़िया निकल के आती है। सो गाइज अब तक तो मैंने जितने भी सारे फीचर्स बताए नो डाउट बहुत ही बढ़िया निकल के आते हैं, बट वीडियो के स्टार्ट में मैंने बोला था एक ऐसी चीज़ है जो इन पर्टिकुलर हेडफोन्स में होनी चाहिए थी, जो है In Ear detection. मतलब गाइज अगर आप म्यूजिक को एंजॉय कर रहे हो एंड आपने, अ, ईयरबड को TWS को ऐसे you know बाहर निकाला तो म्यूजिक जो है ना पॉज नहीं होता है, वो प्ले होते ही रहेगा। सो ये In Ear detection वाला फीचर मेरे हिसाब से होना चाहिए था। So yes guys, overall 9000 rupees के हिसाब से ना एक एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन हेडफोन्स, वो भी sony की तरफ से, एक साल की वारंटी भी है एंड you know काफ़ी premium you know sound experience यहाँ पे आपको सुनने मिलता है। उस हिसाब से डेफिनेटली वैल्यू फॉर मनी है। परचेस करना है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। एंड आपको ये पर्टिकुलर TWS कैसे लगे नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। एंड गाइस बस यही था आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी ही टेक रिलेटेड अनबॉक्सिंग के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और दोस्तों और एक इंपॉर्टेंट बात, प्लीज़ हमारे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज भी लाइक कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।